स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन AP का है एक्सरसाइज 5.4 क्वेश्चन फ़र्स्ट है ये। क्वेश्चन है कि which term of the AP AP हमें गिवन है 121, 117, 113 and so on is the first negative term कि जो इसकी जो फ़र्स्ट नेगेटिव टर्म है वो कौन सी होगी? तो हम AP से स्टार्ट करते हैं। अगर हम इस AP में देखें तो ये रिड्यूस हो रही है तो इसमें जो फ़र्स्ट टर्म है वो 121 है और जो कॉमन डिफरेंस है वो जाएगा 117 माइनस 121 माइनस फोर का आ गया। इसमें कंडीशन पूछिए कि कौन सी फ़र्स्ट टर्म नेगेटिव होगी तो हम इसमें कंडीशन लगाएँगे a n less than zero अब इसमें हम ए एन को एक्सपेंड करेंगे ए प्लस डी की फॉर्म है, वो हमारे पास आ जाएगा a plus n minus one into d less than zero अब हम इसमें वैल्यू सब्सिट्यूट करेंगे ए वन हंड्रेड ट्वेंटी वन और डी माइनस फोर अब इस माइनस फोर से जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा और प्लस हो जाएगा तो 121 minus four n plus four is less than zero ये कंडीशन याद रखिए क्योंकि हमें इसमें फ़र्स्ट नेगेटिव टर्म निकालनी है तो उसमें जो भी टर्म आएगी वो लेस देन ज़ीरो होनी चाहिए, तभी वो फ़र्स्ट नेगेटिव टर्म आएगी। आगे हमने इसको सॉल्व किया, वो हो गया 125 121 plus four 125 minus four n अब इस फोर एन को हम दूसरी तरफ़ ले जाएँगे तो हो जाएगा प्लस फोर एन अब अगर हम इसको, देखिए मैं इस तरह से लिख रहा हूँ कि फोर एन को अगर मैं चेंज करना चाहूँ साइड तो जो सिंबल है, जो इनइक्वालिटी का सिंबल है वो बदल जाएगा। यहाँ लेस देन था, अब ये ग्रेटर देन हो गया। मींस एन की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन होनी चाहिए, फोर एन की वैल्यू ग्रेटर देन होनी चाहिए 125 से। N is greater than 125 by four, n should be greater than 31.25। अब 31, देखिए एन जो है वो 31.25 आ रहा है, मतलब क्या है कि 31 के बाद जो नंबर आता है वो 32 होना चाहिए। अब डेसिमल में आ रहा है तो हमें होल नंबर चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम 32 लेंगे। 31 तो ले नहीं सकते क्योंकि ऑलरेडी 31 से ज़्यादा है एन की वैल्यू। तो इसमें जो फर्स्ट नेगेटिव टर्म है वो 32 होगी, जो इसका आंसर है। Thank you.